तो यहां पर फाइनली एक नया ग्लोबल स्टेप बीटा अपडेट रोल आउट होना शुरू हो गया है सारे रेडमी डिवाइस के लिए तो चलिए यहां पर वीडियो को शुरू करते हैं उससे पहले प्लीज एक बास जरूर रिक्वेस्ट करूंगा नीचे रेट कले का सस्क्राइब बटन है उसको जरूर से दबा देना ताकि आपको फ्यूचर में आने वाली वीडियो सारी देखने को मिल जाए जो भी मैं आपक पर वीडियों चक्त रहूं यहां पर सबसे पहले सेटिंक्स में चलने तो यहां पर आउट फोन एंपको देखने को मिल जाएगा यहां पर 2019 की आपको अप्डेष्स आप्डेट को मिल जाएगी चेंज लोग की बात करें तो चान्फ मों सेम पुराना देखने को मिलता है उ आगे है 2019 65 का तो यहां पर लेटेस्ट दे दिया अभी तक किसी भी डिवाइस में आपको देखने को नहीं मिलेगा लेकिन यहां पर लेटेस्ट एक महिना पहले का आपको स्कुरेटी पैच दे देते हैं बीटा के अंदर जो की काफी कूल बात है कि आपको सबसे पहले मिल जा होम स्क्रीन लेयाउट का तो मेन फीचर आपको इसमें यहीं अपडेट के बाद देखने को मिल जाता है कि आपको जो होम स्क्रीन लेयाउट का ऑप्शन है वह आपको चेंज करने का यहां पर ऑप्शन ऑफिशली आ गया है इससे पहले हमको यह नहीं देखने को मिलता था लेकिन अब update के बाद officially आपको देखने को मिल गया है जिसमें आप 4x6 या 5x6 यहाँ पर select कर सकते हो तो 4x6 का अगर आपको मैं layout दिखा हूँ तो आपको simple जो app vault आपको system launcher यूज़ करते हो उसमें आपको वैसे ही देखने को मिलता है हाला कि मैं यहाँ पर Poco launcher यूज़ करता हू तो यहाँ पर देख सकते हूँ यह 4x6 का आपका layout है जो की symbol आपको देखने को मिलता है अब आप इसको यहाँ पर change करके 5x6 भी कर सकते हो जिसमें 5 आइकन आप एक साथ यहाँ पर लगा पाऊगे जो की काफी अच्छे से work करता हूँ अभी आपको मिल जाएगा तो देख सक करना चाहो 4x6 उस तरीके से कर सकते हो 5x6 आगर आप यहाँ पर चेंज करना चाहो तो आप इसको कर सकते हो तो दोनों यह option आपको इसके अंदर देखने को मिल जाता है तो थोड़ा यहाँ पर बगी है थोड़ा धीरे धीरे आपको यहाँ पर यह work करता हुआ मिल जाएगा और आप यहाँ पर इसको चेंज में देख पाऊगे कि दोनों option आपको मिल गया है डार्क मोड में यह 5x6 सही से शो नहीं हो रहा है एक बार मैं यहाँ पर बंद करता हूं उसके बाद फिर से आपको सही से यहाँ पर दिखाता हूं तो डार्क मोड अभी फुली efficient नहीं है होती है कभी-कभी उसमें सही से वर्क नहीं करता है तो अब आप यहाँ पर clearly इसमें देख पाऊगे कि 5x6 और 4x6 का आपको यहाँ पर यह shortcut में मैंनू भी option मिल जाता है जिसके साब से आप यहाँ पर set करना चाहो तो आप easily set कर सकते हो साथी साथ नीचे आपको option मिल जाएग जिसमें आपको खूब ads देखने को मिल जाते हैं जो कि पुराना है कुछ नया यहाँ पर आपको यह नहीं रहता है साथी साथ एक नई update भी है कि MIUI 11 में ads कम करने की कोशिश करेंगे और user friendly ads देने की कोशिश करेंगे बंद करने का ऐसा कोई confirmation यहाँ पर अभी तक तो नहीं आ अगर आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है आइकन जो की काफी अच्छी बात यहाँ पर आपको रहती है तो अगर मैं आपको यहाँ पर दिखाओं तो देख सकते हूं यहाँ पर यहाँ पर अफिशल अपडेट में आपको यह देखने को मिल गया है Redmi Note 6 Pro users के लिए यह पोको एवन के लिए भी आ गया था लेकिन आप फिलहाल यहां पे नोटिफिकेशन नहीं आई है इसलिए सिंपल क्लॉक दिखा रहा है जैसे ही को नोटिफिकेशन आ जाएगी क्लॉक यहां पर छोड़ी हो जाएगी पीम का साइन आपको एम पीम का चला जाएगा और उसकी ज प्रो यूजर्स के लिए तो जो की काफी बैटर काफी अच्छी बात यहां पर मुझे लगी उसके लवाब मैंने आपको पुराने फीचर्स एक दो बता ही दिये थे जिसमें था कि अगर आप डेवलपर उप्शन में जाके यहां पर यह बंद करोगे मियो आप्टिमाइश ह्सकता है जो की ठीकदा कर अपर उपशन है अब ऩटा हो कब हमको मिलेगा इसकी हमको कोई ढमें मिलए है देखने को नहीं मिलता हैं तो इसलिए उसे ब्रवार टैप साइस करने का आपको यहीं से देखने को मिल जाता है जिसमें आप अगर जाता है और यहां फोर थोड़ा साइस जादा बड़ा हो जाता है यहां पो ehकन वंक्त मिल जा का जाएंगे जिलाए कि ढेंगे क्या को took तो यही अपडेट आपको देखने को मिल जाती है और अभी तक आपने हमाई चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो कर देना अगर आपको बैस वाल पेपर से हैं तो उसका भी मैंने लिंक दे रखा है तो आप वाल पेपर डाउन्लोड कर सकते हूं फिलाल के लिए इस वीड